Welcome to djcakesandvlogs। आज हम ये सुंदर ऐसा 6 Kg का 3 Tier Cake देखने वाले। मैं डिटेल में आपको बताऊंगी कि इसमें कौन सा Premix लेना है, कौन सा Tin लेना है और इसको Pack कैसे करना है। बट अगर उसके पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो देखिए ऐसे हम लेयर लगाने वाले हैं और मैं आपको बताती हूँ कौन से Tin में हम कैसे बेक करके लेने वाले हैं। तो देखिए ये 9 इंच का Tin है, इसमें हम डेढ़ डेढ़ किलो करके दो बार में cake बेक करेंगे। करीब एक बार में 600 ग्राम Premix यूज़ करके हम डेढ़ किलो का cake बना लेंगे और वैसे ही दूसरी बार हम डेढ़ किलो का cake और बेक करके लेंगे 600 ग्राम Premix लेने के बाद में। सेम वे ये 7 इंच का Tin है, इसमें हम 400 ग्राम्स का Premix लेंगे, इसको भी हम डबल बार बेक करेंगे, मतलब 400 प्लस 400 ग्राम। और ये 5 इंच का Tin है, इसमें हम हाफ के जी का cake बेक करके लेंगे, मतलब 200 ग्राम Premix हम इसमें यूज़ करेंगे, डबल बेक करेंगे इसको भी। तो देखिए ऐसे मैंने बेक करके जस्ट क्रम कोट करके रखा हुआ है cakes को। तो ये एक थोड़ा प्रोसीजर लेंदी हो रहा था, इसलिए मैंने आपको पूरा मेकिंग का तरीका नहीं दिखाया। पहले भी वीडियोस में आपने देखे ही होंगे, सेम वे हमने इसको बना के लिया हुआ है। तो देखिए सबसे पहले फ-, जो नीचे वाली लेयर है इसमें हमको ऐसे स्ट्रॉ डाल के लेनी है। स्ट्रॉ डालने का मैंने पहले भी काफ़ी बार आपको बताया है, जैसे हम लेयर्स वाले cake बनाते हैं उसमें आपको स्ट्रॉ डालना बहुत ज़रूरी रहता है ताकि हमारा cake प्रॉपरली फिक्स हो जाए, कस्टमर कहीं पे भी लेके जाएगा तो वो कंफर्टेबली लेके जा सकता है। इसके लिए हमको जो है स्ट्रॉ डालना है। तो देखिए पाइपिंग बैग में मैंने ब्लू कलर का क्रीम लिया हुआ है और हाफ इसको जो है हम ब्लू कलर, कलर लगाएंगे। और देखिए हाफ पोर्शन पे मैं वाइट कलर का क्रीम लगा के लेनी है। इनको दो टेक्सचर में चाहिए तो उनको ब्लू विथ वाइट कॉन्ट्रास्ट में चाहिए था, तो जैसे कस्टमर की रिक्वायरमेंट थी वैसे हम बना के देने वाले हैं। ये 6 Kg का Tall 3 Tier Cake हम बनाने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले हम टॉप अच्छे से क्लीन कर लेंगे, जो भी हमने स्ट्रॉज डाली है उसको अच्छे से हमको ढक के लेना है ताकि वो ऊपर से विजिबल ना हो। और वापस हमको जो है साइड क्लीन करनी है। मैं हमेशा स्क्रैपर की मदद से ही करती हूँ। तो देखिए इस तरीके से अच्छे से आपको इसको क्लीन करके लेना है। प्रोसीजर थोड़ा लंबा है क्योंकि 3 टियर का cake है, इसलिए मैंने थोड़ा जो मतलब मेकिंग का था जिसमें अपन लेयर लगाते वो मैंने नहीं दिखाया है, क्योंकि वो मैंने काफ़ी सारे वीडियोस में दिखाया है कि लेयर्स कैसे लगाते हैं। तो देखिए साइड को हम ऐसे अच्छे से कोम करके लेंगे। बहुत सुंदर ऐसा ये cake दिखता है, बहुत इन्फॉर्मेशनल वाला ऐसा ये वीडियो होने वाला है। तो देखिए फर्स्ट लेयर करके मैंने इसको सेट होने के लिए फ्रिज में रख दिया है। अब हम मिडल वाली लेयर जो हमने क्रम कोट करके ली है उसको सबसे पहले हम स्ट्रॉ से ऐसे स्टैक कर लेंगे। स्ट्रॉज लगाना बहुत ज़रूरी होता है Tall cakes में, नहीं तो हमारी जो लेयर्स है वो स्लिप होने का चांसेस रहता है। तो देखिए अब ये वाली लेयर को हम प्योर वाइट कलर से कोट करने वाले, इसलिए मैं पाइपिंग बैग में वाइट कलर लिया हुआ है। हमेशा याद रखिए आपको स्ट्रॉज डालनी ही है अगर आप कोई भी लेयर वाला cake बनाते हैं या आप Tall cake बनाते हैं, नहीं तो क्या होगा, cake स्लिप होने के बहुत चांसेस होते हैं या cake ब्रेक होने के चांसेस होते हैं। तो वो सब चीज़ें अवॉइड करने के लिए आपको ये करना है। मैंने जैसे बताया आपको, मैं डिटेल में ये वीडियो दिखाने वाली हूँ कि थ्री 3 टीयर्स का cake आपको कैसे स्टैक करना है। तो देखिए ये मैंने सेम बोर्ड पे रख के ही इसको डायरेक्ट मैं क्रम कोट कर रही हूँ और ये बोर्ड ही हम एज it is cake के ऊपर रखने वाले। ये जो बोर्ड पे मैं इसको फिनिश कर रही हूँ, इस बोर्ड के साथ में ही हम cake के ऊपर इसको रखने वाले। तो कैसे रखने वाले ये देखने के लिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए। तो देखिए इस तरीके से हम इसको अच्छे से फिनिश कर लेंगे। जितना अच्छा आप फिनिश करोगे उतना डिज़ाइनर ऐसा लुक आता है। कस्टमर का स्पेशल चीज़ था कि उनको ऐसा टॉल में ही चाहिए था, तो मैंने सोचा ये वीडियो भी आपके साथ शेयर करूँ ताकि आपको भी पता चले। तो देखिए इस बार मैं इसमें कोम वाला इफेक्ट ला, कोम से जो है जिगजैग इफेक्ट दे रही हूँ। जस्ट देखिए कोम को अप डाउन करते ही ऐसा सुंदर ऐसा जिगजैग इफेक्ट आता है। देखिए क्लोजअप में आपको दिखा रही हूँ मैं। अब हम जो टॉप की लेयर है, जो हमने 5 इंच cake का जो Tin होता है इसमें हमने बेक करके लिया था 200 ग्राम 200 ग्राम ऐसे दो लेयर्स हमने बना के लिए थे। टोटल 6 लेयर्स बना दी थी, 6 पीसेस इसके कट किए थे और ये ऐसा हमने उसका Tall cake बना है 1 Kg का। और सेम वे इसको भी हमको स्ट्रॉ से स्टैक करके लेना है ताकि हमारी लेयर्स एकदम फिक्स हो जाए। तो देखिए इस तरीके से इसको हमने अच्छे से कवर कर लिया है और इसको भी देखिए मैंने इसको भी बोर्ड के साथ में ही फिनिशिंग कर रही हूँ क्योंकि मैं बोर्ड के साथ में ही cake को रखने वाली हूँ। सर्कल गोल जो बोर्ड रहता है पाव इंच Tin का, वो मैं इसमें यूज़ किया हुआ है बोर्ड और उसी के ऊपर मैंने cake को डायरेक्ट रेडी करने लिया हुआ है। तो देखिए मैं ब्लू और वाइट कॉन्ट्रास्ट लिया इस वाले लेयर में भी और सबसे पहले हम टॉप फिनिश कर लेंगे और उसके बाद में हम साइड फिनिश कर लेंगे। बहुत यूज़फुल ऐसा ये वीडियो होने वाला। और इस वीडियो, इस जो cake का मैंने कितने पैसे चार्ज किए ये भी मैं वीडियो के एंड में बताने वाली हूँ, तो वीडियो पूरा देखिए। तो देखिए कितना सुंदर ऐसा ये कॉन्ट्रास्ट आता है। सेम वे इसको भी हम कोम करके लेने वाले हैं ताकि हमारा cake बहुत सुंदर ऐसा दिखे। देखिए बहुत बढ़िया कोम की वजह से इफ़ेक्ट आता है। तो देखिए इस तरीके से हमने कोम करके लिया हुआ है और जो ऊपर का एक्स्ट्रा क्रीम है वो मैंने निकाल के देखिए ऐसा फाइनल फिनिश करके इसको सेट करने लिखा है। तो देखिए टॉप लेयर जो हमारी सारी लेयर्स हमने सेट करने रखी थी, अब जो सबसे नीचे वाली लेयर है उसमें हमको एक स्टैक करने के लिए एक वुडन स्ट्रॉ डालनी पड़ती है। देखिए ऐसे हमको ऐसे जैसे मैंने आपको नाइफ से दिखा ऐसे स्ट्रॉ सेंटर निकाल के लेने का और उसके बाद में ये स्ट्रॉ डाली है। और देखिए जैसे मैंने आपको बोला था, मैंने बोर्ड के साथ में ही cake को फिनिश किया है। तो देखिए नीचे से उठाना कितना इजी हो जाता है बोर्ड के साथ आप फिनिश करते हो तो। और जस्ट उसको स्टैक करना है, नीचे होल करके लिया हुआ था मैंने। और देखिए मेरे डॉटर की हेल्प की वजह से मैंने इसको अच्छे से ये सेकेंड लेयर लगाई है। सेम वे से जो है हम थर्ड लेयर भी लगाएंगे, उसमें भी मैंने ऐसे बोर्ड पे ही फिनिश करके लिया है ताकि वो उठाना बहुत इजी होता है। तो देखिए ऐसे मैंने उसको हल्के हाथों से उठाया है और इसको भी हमने सेम वे सेंटर में होल करके लिया था और देखिए जस्ट हमने रख लिया। देखिए कितना आसान तरीका है, लेयर के ऊपर लेयर कोई भी कर सकता है, ऐसा आपको कोई भी नहीं बताएगा। जितना डिटेल में मैं बताती हूँ उतना कोई भी नहीं बताएगा। तो मेरा वीडियो आपको ज़रा सा भी यूज़फुल लगता होगा तो एक लाइक का बटन ज़रूर दबाइए और नए होंगे तो सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए। और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए कि मेरा वीडियो आपको यूज़फुल लगा कि नहीं लगा। तो देखिए हम जो है हमारा बोर्ड दिखना नहीं चाहिए, इसके लिए इस तरीके से मैंने जो है ब्लू कलर के पाइपिंग बैग को जस्ट कट दिया है और ऐसे हम ड्रॉप्स केवल डालते हुए जा रहे हैं। फिर भी देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। सेम वे बॉटम में भी हम कॉन्ट्रास्ट ले रहे हैं, ब्लू बॉर्डर है इसलिए हम उस पर वाइट कलर से हम ड्रॉपलेट्स डाल के बॉर्डर बना के लेंगे। देखिए कितना बड़ा लग रहा था और बहुत ही सुंदर दिख रहा था ये cake, मतलब वीडियो से भी ज़्यादा सुंदर ये सामने देखने में लग रहा था और बहुत ही बड़ा लग रहा था। कस्टमर तो देखते ही खुश हो गया, मतलब उसी रात को उन्होंने रिपीट मेरे को ऑर्डर दी थी, इतना उनको ये cake पसंद आया। तो देखिए सेम मैंने जैसे बनाया हुआ है, मैंने अभी वन एम नोज़ल से जो है रोजेट्स बना के लेने वाली हूँ। तो हर एक लेयर पे मैं तीन तीन ही रोजेट्स बनाने वाली हूँ, ताकि जो आर्टिफिशियल फ्लावर्स लगाते उसकी जगह हम क्रीम से ही करें। तो देखिए इस तरीके से मैंने रोजेट्स बना के लिए हुए हैं। और देखिए पाइपिंग बैग में मैंने ब्लू कलर जो कट करके लिया हुआ था उसी से मैं लीव्स बनाने वाली हूँ। जस्ट देखिए ऐसे दोनों तरफ एक एक दो दो ऐसे लीव्स बना के ले रही हूँ। तो देखिए ऐसे आपको क्लियरली पता चलेगा। और सेम वे मैंने जो वाइट कलर बॉर्डर बनाई थी उसी के बाजू में मैं सेम एक ब्लू कलर का बॉर्डर और बना रही हूँ, ताकि हमारा cake और ज़्यादा डिज़ाइनर और शानदार दिखेगा। और ऐसे सुंदर सुंदर cakes अगर आप कस्टमर को बना के देंगे तो आपके कस्टमर्स हमेशा आपके पास रिपीट ऑर्डर देंगे। तो देखिए हमारा बॉर्डर भी करके हो गया है। अब इस कलर को और ज़्यादा ग्लेज आने के लिए मैं सिल्वर डस्ट स्प्रे कर रही हूँ। बहुत वाइट कलर के साथ में सिल्वर स्प्रे बहुत सुंदर कॉम्बिनेशन देता है, एकदम ग्लॉसी ऐसा हमारे cake पे इफ़ेक्ट आता है। बहुत ज़्यादा ये cake एकदम Tall हो गया था। तो इस Tall cake को आपको कैसे Pack करना है ये भी मैं बताऊंगी। और जो नीचे का बोर्ड है, सबसे नीचे वाले लेयर का जो बोर्ड है वो 12 इंच बाय 12 इंच का है, क्योंकि बहुत बार ऐसे मुझे कमेंट्स आते हैं कि आप बोर्ड का साइज़ भी बताइए, इसलिए मैंने बता दिया है। ये 12 इंच बाय 12 इंच का बोर्ड है और उसी साइज़ का हमने बॉक्स भी लिया हुआ है। थोड़ा मैंने 9 इंच के Tin का जो बेस बनाया था तो इसके लिए मैंने 3 इंच एक्स्ट्रा का लिया है ताकि हमारा बॉक्स का हाइट ज़्यादा हो और वो cake उसमें परफेक्ट Pack हो जाए। और मुझे जो कस्टमर ने नाम बताया था वो भी मैंने फॉन्डेंट से ऐसे कट करके लिख के आया और देखिए ऐसे बीच वाली लेयर पे मैंने रख दिया है ताकि वो बहुत सुंदर दिखे वहाँ पे। तो देखिए वाइट के साथ में ब्लैक फॉन्डेंट का कॉन्ट्रास्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैंने ब्लैक कलर लिया हुआ है। और इसको और थोड़ा सुंदर दिखने के लिए मेरे पास ये ऐसे ब्लू कलर के बटरफ्लाइज थे, एडिबल बटरफ्लाइज है ये, इजीली मार्केट में अवेलेबल रहते हैं। जहाँ पे भी आपका cake का रॉ मटेरियल का शॉप रहेगा वहाँ आपको इजीली मिल जाएगा। तो देखिए वो भी मैं लगा रही हूँ ताकि हमारा cake और ज़्यादा खूबसूरत दिखे। बहुत सुंदर, सिंपल डिज़ाइन है, बट क्रिएटिविटी आपकी अगर अच्छी रहेगी तो आप simple cake को भी बहुत शानदार बना सकते हो। तो देखिए ऐसा हमारा सुंदर और designer Cake घर के घर में हमने तैयार किया है। बहुत सिंपल तरीका मैं हमेशा दिखाती हूँ और जो मुझे टैग लगाना था birthday का वो भी मैंने लगा दिया है। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। अब इस पे थोड़ा सा और जो है हम ये एडिबल ऐसे मिलते हैं फॉइल्स, तो हमने इसको जो है ऐसे लगा के लिया हुआ है ताकि हमारा cake और ज़्यादा वाइब्रेंट दिखे और ज़्यादा सुंदर दिखे। तो देखिए जस्ट जिगजैग पोर्शन में क्रॉस में ऐसे मैं निकाल रही हूँ, जैसे एक वाटर फाउंटेन कैसे फॉल होता है, बस उसी के तरीके से मैंने इसको चिपकाया हुआ है। तो देखिए कितना सुंदर दिख रहा है, केवल इतना सा ही लगा है मगर फिर भी वो बहुत ही सुंदर दिख रहा है। तो देखिए ये 12 इंच बाय 12 इंच का बॉक्स है, cake तो हमारा रेडी हो गया। तो देखिए दोनों बॉक्स को हम एक के ऊपर एक ऐसे रखेंगे और इसको Pack कर लेंगे। देखिए हाफ पोर्शन मैंने पूरा Pack कर लिया है एक तरफ से। सेम वे हम दूसरी साइड का भी जो बॉक्स है उसको अच्छे से ऐसे Pack कर लेंगे। देखिए मैं आपको पूरा अच्छे से दिखा रही हूँ। देखिए इस तरीके से हमारा ये बॉक्स हो जाता है। और देखिए ये मैंने cake रख दिया है इसमें और इस cake का जो है मैंने four thousand three hundred rupees charge किया है 6kg cake का। बहुत ज़्यादा हैंडलिंग था इस cake में, फिर भी आपको मैं दिखा रही हूँ। देखिए इस तरीके से आपको बॉक्स के अंदर रखना है और बैक बॉक्स को Pack करना है। बस आपको ये प्रिकॉशन लेना है, अच्छे से सेलो टेप से सब आपको लगानी है ताकि आपका cake स्टैग हो जाए। देखिए इस तरीके इसको आपको बंद कर देना है। होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, ज़रा सा भी यूज़फुल लगा होगा तो एक लाइक का बटन तो ज़रूर दबाइए। Thanks for watching.